हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movieshuvie करते हैं आपसे पॉजिटिव सा नमस्कार। तो मुकेश जो खन्ना है उनको लेके और शाहरुख खान को लेके और अजय देवगन को लेके, अक्षय कुमार को लेके काफ़ी सारी कॉन्टेम्पलेशन हो और फिर उससे बड़ी कॉन्टेम्पलेशन होगी कि रणवीर सिंह को तो कुछ आता ही नहीं, वो तो बन ही नहीं सकते और सिर्फ जो सबसे ग्रेटेस्ट एक्टर है वो दुनिया का वो मुकेश खन्ना साहब है, तो उनको तो ताज पहना दिया सबने, बहुत बढ़िया काम हो गया। <laughs> उसके बाद जो बातें शुरू हुई चैनल के ऊपर, कुछ अपना इंस्टाग्राम के ऊपर कि भाई शाहरुख खान के बारे में आपने कुछ न्यूज़ बहुत अच्छे से कवर करी, जब उनका एक्स ब्रांड यानी कि डी ऑल एक्स का जो ड्रॉप टू जो बोला है उन्होंने, बहुत अच्छा निकल के आया। अब सलमान खान का जो बीइंग ह्यूमन है उसका भी स्प्रिंग कलेक्शन आया, काफ़ी मेरे को लगता है कूल नेचुरल कलर्स और बहुत ही पेस्टल टाइप के कलर्स जो सनशाइन के अंदर आपको बहुत ही कूल लगते हैं, पहनने में भी बहुत अच्छा कपड़ा लग रहा है। ये अलग तरह की स्टाइलाइजेशन है, दोनों ही बहुत ज़्यादा प्रीमियम लग रहे हैं। एक तो लग्जरी सेगमेंट में आ जाता है, ये प्रीमियम सेगमेंट में आ जाता है, तो ये मोर अफोर्डेबल होगा ऑफकोर्स। मैं हालांकि दोनों ब्रांड ही नहीं खरीदे हैं आज तक कभी भी, बट अगर आप चाहोगे मतलब कभी एक आधा कपड़ा आपको इस तरीके का लेना है तो आप ले सकते हो। जो इसका फ़ोटोशूट भी है आ, मेरे ख्याल से it's a better photoshoot of Salman Khan. आप देखोगे तो इसमें he will is looking handsome, he is looking fitter, these clothes are looking good on him. Checks भी हैं, प्लेन सिंगल पेस्टल कलर्स भी हैं, लाइट uh, क्या बोलते हैं उसको, पिंकिश शेड भी है, ब्लू शेड भी है। जाके बीइंग ह्यूमन के उसके क्लोथिंग में अगर आपको इंटरेस्ट है, if you follow the star maybe you can do that. But Salman Khan के अलावा की दो और खबरें हैं कि भाई क्या करण जौहर के साथ जो मूवी करने वाले हैं The Bull, वो फाइनली अब इतना डिले होता चला जा रहा है, तो थैंक यू वेरी मच हो गया उसका, आ, उसके बारे में एक न्यूज़ है। और फिर सेकेंडली जो मूवी अभी वो करने वाले हैं AR Murugadoss, उसका क्या होने वाला है। तो AR Murugadoss का कहना है ये कि जी हमने बहुत ज़्यादा मेहनत कर ली है इसकी प्लानिंग के लिए, एक्शन वैक्शन सीक्वेंसेस बहुत ज़्यादा लार्जर देन लाइफ होने वाले हैं और इसमें 101% सलमान खान का एक मेजर कमबैक होगा। अगर आपको ऐसा लगता है कि टाइगर 3 थोड़ा 19-20 रही है तो ये बिल्कुल ही 21 ही रहेगी, तो बहुत अच्छी बात है। उनके एक्शन सीक्वेंसेस देखने लायक होंगे, बिल्कुल मांस मसाला ये मूवी होगी। सलमान खान का जो जेन्युइन अवतार है वो वापस आ जाएगा। मई से शूटिंग स्टार्ट है और ईद नेक्स्ट ईयर के ऊपर ये रिलीज भी हो जाएगी फटाफट से। और जो प्रोडक्शन हाउस है वो बड़ा ही प्रो सलमान खान है, यानी नाडियावाला, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिलेशनशिप हैं, वो उनको टैकल करना भी अच्छे से तरीके से जानते हैं। जैसे किक वगैरह भी बनी थी, पहले तो यहाँ तक कहा गया था कि इस मूवी का नाम ही किक 2 रख दिया जाएगा, but let's see how it goes, अभी इसका नामकरण नहीं किया गया। अब जो पंगा चल रहा है मालदीव्स के साथ और हमें बोला जा रहा है कि लक्षद्वीप जाओ, वो भी बहुत ही सुंदर जगह है और कहीं ना कहीं जो मूवी थी The Bull वो वहाँ की स्टोरी से थोड़ी सी लिंक्ड थी, तो प्रोडक्शन टाइम ज़्यादा लग रहा है। तो आज जो न्यूज़ आई है वो ये आई है कि दिसंबर के आसपास इसकी शूटिंग शुरू होगी और एंड ऑफ 2025 को ही रिलीज़ होगी और एंड ऑफ 2025 मतलब दिसंबर के आसपास क्रिसमस टाइम के ऊपर हुए रिलीज़ होने की पूरी संभावना है। यानी एक ही साल के अंदर आप दो मूवी देखोगे सलमान खान की, और इस बिटवीन जो वॉर वगैरह जैसी मूवी आएंगी, वॉर टू वगैरह, उसके अंदर आप सलमान खान नहीं देखोगे। हमने पहले ही बता दिया था आपको कि सलमान खान और यश चोपड़ा ने डिसाइड करा है कि ये बहुत ही बड़ा लार्जर देन लाइफ कैरेक्टर है टाइगर, तो ये बात ठीक नहीं है कि इसको आ, न, सिर्फ कैमियोज में वेस्ट कर दिया जाए। तो एक प्रॉपर मूवी होगी तभी यह कैरेक्टर आया करेगा। बाकी हम जल्दी मिलेंगे और रिव्यूज़ और अपडेट के साथ। Stay connected, bye bye.